चीन्टी और कबूतर की कहानी एक बार की बात है एक बहुत मेहनती चीन्टी नदी से पानी पी रहा था अचानक चीन्टी अपना संतुलन खो बैठी और नदी के पानी में गिर गई और हेल्प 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 कहती चिलाया पर किसी ने उसकी पुकार नहीं सुनी एक कबूतर पेड़ पर बैठी थी कबूतर ने देखा कि चीन्टी मुसीबत में है उसने जल्दी से पेड़ से एक पत्ता तोड़ा और इसे पानी में डाल दिया ताकि चीन्टी बच सके चीन्टी पत्ते पर चड़ गई उसने कबूतर को उसका जीवन बचाने के लिए धन्यवाद दिया कुछ दिनों के बाद कबूतर एक पेड़ पर बैठा था चीन्टी ने एक शिकारी को आता हुआ देखा वह कबूतर पर अपना तीर का निशाना लगाते हुए खड़ा था चीन्टी को पता चला कि उसका दोस्त कबूतर खत्रे में है और शिकारी जैसे ही तीर छोडने वाला था चीन्टी जल्दी से शिकारी के पैर पर जोड़ से काट ली और शिकारी दर्द में चिलाया शिकारी का तीर कबूतर को नहीं लगा इस बार चींटी ने कबूतर को बचा लिया कबूतर ने उसका जीवन बचाने के लिए धन्यवाद दिया और वो दोनों हमेशा के लिए दोस्त बन गए कहानी की शिक्षा अगर आप अच्छा करते हैं तो आपके साथ भी अच्छा ही होता है अगर कहानी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना